दोस्तों, आज के इस वीडियो का ये पूरा फाइनल लुक है और इस hairstyle को कैसे बनाना है, आइए हम सीखते हैं step by step. तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। तो सबसे पहले हम सेक्शन निकालते हैं, ईयर टू ईयर पार्टिंग निकाला है हमने और ईयर टू ईयर के पीछे हम यहाँ पे क्राउन सेक्शन निकालेंगे और क्राउन सेक्शन के अंदर से छोटे छोटे सेक्शन निकाल के इसके अंदर बैक कॉम करेंगे रूट पे। तो यह भी हमने जो सेक्शन निकाला है इसके अंदर हमने रूट पे बैक कॉम कर दिया है अच्छे से। उसके बाद से एक और हम सेक्शन लेंगे, पतला सेक्शन लेना है। ज़्यादा बड़े सेक्शन लेंगे तो बैक कॉमिंग अच्छे से नहीं हो पाएगी, इसलिए मीडियम साइज़ के सेक्शन लेने होते हैं। तो ये हमने सेक्शन ले रखा है, इसके अंदर भी हम रूट पे ही बैक कॉम कर रहे हैं, अच्छे से बैक कॉम कर लेना है। और दोस्तों आपको जितना वॉल्यूम चाहिए उसके हिसाब से आप बैक कॉम करेंगे। अगर आपको ज़्यादा वॉल्यूम चाहिए तो आप ज़्यादा बैक कॉम करेंगे, अगर आपको कम वॉल्यूम चाहिए तो आप कम बैक कॉम करेंगे। तो अभी हमने बैक कॉम करने के बाद सारे बालों को एक साथ ले लिया, अच्छे से कोम कर लेंगे ताकि जो बैक कॉम है वो बाहर की तरफ दिखाई ना दे। उसके बाद से हमने सारे बालों को पकड़ लिया एक साथ में और बॉय पिन से पिन कर दिया है। तो हमने यहाँ पे पफ बना लिया है क्राउन के ऊपर, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। उसके बाद से फ्रंट पे आता है तो हमने यहाँ पे सेंटर पार्टिंग कर रखा है और यहाँ पे सबसे पहले हमने यहाँ जो सेक्शन लिया था इसको हमने थ्री पार्ट में डिवाइड कर दिया है। बीच वाला जो सेक्शन लिया है इसको हम बॉय पिन से पिन कर देंगे और पिन करने के बाद इसके अंदर हल्की हल्की सी यहाँ पे टेक्सचर देंगे, लाइनिंग बना रहे हैं जिससे कि आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। उसके बाद से दोनों साइड से हमने जो दो सेक्शन हमने छोड़े हुए थे उन सेक्शन को भी हमने एक साथ ले लिया और जहाँ जो बीच वाला जो सेक्शन था जहाँ हमने बॉबी पिन से पिन किया था ठीक वहीं पे हमने इसको पकड़ा हुआ है दोनों सेक्शन को। और यहाँ पे सबसे पहले लाइंस बनाने के बाद जस्ट इसको भी हम यहाँ पे पिन कर लेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। पिन करने के बाद दोस्तों हम यहाँ पे स्प्रे करेंगे ताकि जो लाइंस बना रखे वो वहीं के वहीं फिक्स हो जाए। तो जो मैं स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ दोस्तों ये सॉस्को कंपनी का टाफ्ट है स्प्रे फाइव नंबर होल्ड, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है। उसके बाद से दोनों साइड से एक और हमने सेक्शन ले लिया है और दोनों सेक्शन को एक साथ पकड़ने के बाद इसके अंदर भी हम लाइंस बना लेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो ये हमने पिन कर दिया है और ये पीछे एक और सेक्शन था, इसको भी एक साथ में ही लेके इसको पिन कर देंगे। तो इसके अंदर हल्की हल्की सी सॉफ्ट लाइन बनानी है, ज़्यादा डीप लाइन नहीं बनानी है। तो हमने यहाँ पे सॉफ्ट लाइन बना लिया है और इसको भी अच्छे से स्प्रे कर देंगे ताकि जो लाइन्स है वो अच्छे से वहाँ पे फिक्स हो जाए। उसके बाद हमने एक और सेक्शन लिया है, थोड़ा सा स्प्रेडिंग करेंगे और इसको पीछे ले जाके बॉय पिन से पिन कर देंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ये हमने पिन कर दिया और इसके अंदर भी हल्की हल्की सी लाइंस बना लेंगे। ये हमने लाइंस बना लिया है यहाँ पे। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो से भी रिलेटेड अगर आपको कुछ पूछना है तो भी व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. अब दोस्तों आप जैसे हमने पहले सेक्शन में हमने किया था वैसे अब दूसरी साइड भी सेम टू सेम ऐसे ही करने वाले हैं। तो जो बीच का पार्ट है उसी को लेकर हमने सबसे पहले बॉबी पिन से पिन किया है, इसके अंदर हमने लाइंस बनाया है और दोनों साइड में हमने जो सेक्शन छोड़ा हुआ था डिवाइड करने के बाद उनको भी हमने एक साथ में ले लिया है और इसके अंदर भी लाइंस बना लेंगे फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए।
तो अच्छे से यहाँ पे लाइंस बनाना है। और स्प्रे दोस्तों मैंने आपको बताया ही था कि आप स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करेंगे और जो मैं यूज़ करता हूँ वो सॉस्को कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे है फाइव नंबर होल्ड। तो बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट है, आप ये यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों हमारे सिखाने का तरीका आपको कैसा लगता है प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आती आती है तो आप लाइक करिएगा और इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर दबाइएगा। और दोस्तों फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो कर सकते हैं हमारे सेम इसी नाम से, magic techniques by Chandra Prakash Patel के नाम से। और यूट्यूब पे आप वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं step by step हम आपको अच्छे से सिखा रहे हैं। इसी तरीके से आप step by step को वीडियो को देख के फॉलो करके आप हेयर स्टाइलिंग के प्रैक्टिस कर सकते हैं। और फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं हल्का हल्का हम पफ के ऊपर भी लाइंस बना रहे हैं, तो ये आपकी चॉइस है। अगर आपको पफ के ऊपर लाइंस चाहिए तो आप बना सकते हैं, अदरवाइज़ आप उसको प्लेन भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद से पीछे हम यहाँ पे सेक्शन जो पीछे का हेयर था उसको टू पार्ट में वर्टिकली डिवाइड करने के बाद बीच में हमने यहाँ पे स्टफिंग लगा दिया। तो यहाँ पे मैंने डोनट स्टफिंग लगाया, तो आप नॉर्मल वाली भी स्टफिंग लगा सकते हैं। उसके बाद हमने साइड में सेक्शन लिया है जिसको हम ट्विस्ट कर रहे हैं साथ के साथ, और ट्विस्ट करने के साथ थोड़ा सा पुल आउट कर रहे हैं ताकि उसके अंदर वॉल्यूम देखने को मिले। और एक मेसी सा यहाँ पे हम बन बनाने वाले हैं दोस्तों। बन जो है देखने पे अच्छा लगेगा और आप इजीली इसको बना सकते हैं। उसके बाद से हमने यहाँ पे पिन कर दिया है बॉय पिन से। उसके बाद से आप दूसरी साइड से हम सेक्शन लेंगे और इसके अंदर भी सेम टू सेम ऐसे ही करेंगे जैसे कि हमने पहले किया था, पुल आउट करेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा वॉल्यूम देते जाएंगे। तो हमें क्या करना है, क्रिस क्रॉस सेक्शन लेने हैं। राइट का सेक्शन जो होगा वो लेफ़्ट की तरफ चले जाएगा और लेफ़्ट का जो सेक्शन होगा वो राइट की तरफ चले जाएगा। इस तरीके से आप हेयर को लेते जाएंगे और यहाँ पे अच्छे से वॉल्यूम देते हुए और स्टफिंग को कवर करते हुए इसको आ, पिन करेंगे सेक्शन को। तो अभी हमने एक और सेक्शन लिया है, इसके अंदर भी जस्ट पुल आउट करेंगे ट्विस्ट करने के बाद और थोड़ा सा पुश करेंगे। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं हमने पुश किया, जस्ट इसी तरीके से करने के बाद इस सेक्शन को ले जाके अदर साइड में इसको पिन करेंगे। तो दोस्तों जैसे हम step by step आपको सिखाते हैं वीडियो के अंदर, इसी तरीके से आप प्रैक्टिस करके इस hairstyle को बना सकते हैं। काफ़ी इजी हो जाएगा अगर आप इसको प्रैक्टिस करेंगे। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो भी हमने व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, आप हमें व्हाट्सअप करके भी पूछ सकते हैं। अगर कोई हेयर स्टाइलिंग में प्रॉब्लम आती है तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों हमारी दिल्ली, कोलकाता, बांग्लादेश में भी क्लासेस होती है। अगर आप दिल्ली से हैं, कोलकाता से हैं, बांग्लादेश से हैं और ये वीडियो देख रहे हैं, क्लासेस करना चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके आप क्लासेस की डिटेल ले सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. और दोस्तों अभी जो हमारे कोर्सेस हैं, जैसे कि हमारे हेयर स्टाइलिंग के कोर्स हैं, nail art, nail extension, hair extension के कोर्स हैं, तो अगर आप कोर्सेज़ करना चाहते हैं तो कोर्सेज़ के ऊपर एक हैवी डिस्काउंट चल रहा है, तो उस जो कोर्सेज़ हैं, अगर आप इंटरेस्टेड हैं कोर्सेज़ के लिए तो आप दिए गए नंबर पे व्हाट्सअप करके क्लासेस की डिटेल ले सकते हैं, क्योंकि अभी एक डिस्काउंट चल रहा है अच्छा तो आप अगर कोर्स करना चाहते हैं तो आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं अभी हमारा जो बन है ऑलमोस्ट कवर होने वाला है, तो थोड़े थोड़े बाल साइड के रह गए हैं, इसको भी इसी के ऊपर सेम टू सेम ऐसे करके इसको जस्ट पिन करते जाएंगे। और दोस्तों इसके अंदर हमने ज़्यादा टाइम नहीं लिया है, बहुत ही कम टाइम में इस बन को बना सकते हैं। अगर आपके पास कोई क्लाइंट आता है जिसको मेसी बन चाहिए और उसके पास टाइम भी कम है, तो आप जस्ट उसको क्या कर सकते हैं, ट्विस्ट करके, और जैसे कि आप देख पा रहे हैं हल्का हल्का हम पुल आउट कर रहे हैं और पुश कर रहे हैं, जस्ट इसी तरीके से आप करके जस्ट इसको बन को बना सकते हैं। और इसको साइड में भी बना सकते हैं। हमने तो यहाँ पे मिड से लेके और नेप एरिया तक बन को बनाया है। आप इसको लो बन पे भी बना सकते हैं, हाई बन पे भी बना सकते हैं और काफ़ी इजी hairstyle हो जाता है दोस्तों। तो इसकी एक बार प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। प्रैक्टिस करने के बाद दोस्तों आपको अगर hairstyle पसंद आया तो एक बार व्हाट्सअप करके मेरे को हेयर स्टाइलिंग की जो आपने प्रैक्टिस की उसकी फ़ोटोज़ ज़रूर भेजिएगा, ताकि मैं भी देख पाऊँ कि आपने hairstyle कैसे बनाया है। और हमारे ट्यूटोरियल्स आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबाइएगा, ताकि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। तो दोस्तों आज का जो hairstyle है पूरा कंप्लीट हो गया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.